नमस्कार, मैं डॉक्टर Mahe jabin आप सबका अपने YouTube channel my online education में बहुत स्वागत, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम लोग सामाजिक विज्ञान की पाठ्य योजना को कैसे लिखते हैं उसको समझेंगे। इसमें भी, इसमें भी अन्य पाठ्य योजनाओं के समान सबसे पहले ऊपर मध्य में पाठ्य योजना को लिखेंगे और उसकी संख्या को भी इंगित करेंगे। फिर उसके नीचे विद्यालय का नाम आएगा। फिर एक फॉर्मेट बनाकर उसमें हम बाएँ तरफ कक्षा, विषय और उपविषय को इंगित करेंगे और दाएँ साइड में दिनांक, अवधि, कालांश को इंगित करेंगे। यहाँ पे मध्य में जो है, मध्य में हम प्रकरण को इंगित करेंगे। फिर इसके बाद हमारा आएगा सामान्य उद्देश्य। चूँकि सामाजिक विज्ञान में चार विषय आते हैं, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र, तो इन सब के सामान्य उद्देश्य अलग-अलग होंगे और हर के, हर विषय के जो भी पाठ्य योजना बनेगी वो सामान्य उद्देश्य यहाँ पे लिखे जाएँगे। सभी के चारों के सामान्य उद्देश्य मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहाँ से उनके लिंक हैं, वहाँ से आप खोलकर उसको देख सकते हैं, लिख सकते हैं। सामान्य उद्देश्य के बाद हमारा आएगा विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य हमारा प्रकरण से संबंधित होता है, तो सभी जितने भी प्रकरण बदलते जाएँगे उस, उसी के हिसाब से हमारा विशिष्ट उद्देश्य भी बदलता जाएगा। ये हमारा ब्लूम के टेक्सोनॉमी, ब्लूम के जो ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक स्तर हैं उनसे संबंधित एक एक विशिष्ट उद्देश्य कम से कम होंगे। ये हमारे निरीक्षण करने योग्य व्यवहार के रूप में होंगे, निरीक्षण करने योग्य व्यवहार के रूप में होंगे और साथ ही ये भविष्य काल में लिखे जाएँगे। जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है, छात्राएँ वायुमंडल के बारे में बता सकेंगी, छात्राएँ वायुमंडल के घटकों के बारे में बता यहाँ समझा सकेंगी होगा, बता सकेंगी नहीं होगा, क्योंकि दूसरा जो है ये तीन ही इन्होंने विशिष्ट उद्देश्य रखे हैं। और <coughs> तीनों दूसरा जो है हमारा भावात्मक स्तर का है, तो यहाँ बता सकेंगी नहीं होगा, पहले में ज्ञानात्मक स्तर का है, यहाँ ठीक है, यहाँ समझा सकेंगी होगा। और तीसरे में ये जो है छात्राएँ वायुमंडल की परतों को चित्र द्वारा प्रदर्शित कर सकेंगी, ये सही है। फिर इसके उपरांत हमारा आता है सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में सर्वप्रथम हम कक्षा उपयोगी उपकरण, फिर उसके बाद चार्ट पेपर जो भी हम यूज़ कर रहे हैं सहायक सामग्री उसको लिखेंगे। चार्ट पेपर हो या मॉडल हो या मानचित्र हो या हम किसी और चीज़ का प्रयोग कर रहे हो तो उनको हम लिखेंगे और साथ में ब्रैकेट में उस किस चीज़ का चित्र है या क्या है वो उसको भी इंगित करेंगे। जैसे यहाँ पे इंगित किया गया है, चार्ट पेपर लिखा गया है, फिर उसके बाद ब्रैकेट में वायुमंडल की संरचना का चित्र।
<clears throat> या अब पूर्व ज्ञान पूर्व ज्ञान जिसे बच्चे पहले से जानते हो उसके बारे में लिखेंगे इस पाठ से संबंधित जो होगा, जैसे कि छात्राएँ वायुमंडल के बारे में सामान्य जानकारी रखती हैं। प्रस्तावना प्रस्तावना का प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसी के द्वारा हमारा प्रकरण निकलता है। प्रश्नों के माध्यम से छात्र छात्राओं के छात्र छात्राओं से प्रश्न पूछकर किया जाता है ये। और ये प्रश्न तीन, हमारा जो प्रकरण है तीसरे या चौथे प्रश्न में निकल जाना चाहिए। ज़्यादा, इससे ज़्यादा प्रश्न नहीं रखने चाहिए जैसे यहाँ पे है। और इन प्रश्नों में तारतम्यता और श्रृंखलाबद्धता होनी चाहिए और ये छात्रों के पूर्व ज्ञान पर आधारित होने चाहिए। फिर हमारा आएगा उद्देश्य कथन। हमारा प्रकरण निकल जाने के बाद हम उद्देश्य कथन बोलेंगे कि आज हम लोग वायुमंडल के बारे में मिलकर अध्ययन करेंगे। शिक्षण विधि शिक्षण विधि के अंतर्गत जो भी हम विधि पढ़ाने में यूज़ करेंगे, प्रयोग करेंगे, उसको हम लिखेंगे, जैसे प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि एवं प्रदर्शन विधि का प्रयोग यहाँ किया गया है, तो इसे यहाँ पे प्रदर्शित किया गया है। अब आएगा हमारा प्रस्तुतिकरण। तो प्रस्तुतिकरण ऊपर सबसे पहले हम हेडिंग डाल के फिर उसके बाद इस तरह से तीन कॉलम हम बना लेंगे, छात्रा अध्यापिका कथन, छात्रा कथन और श्यामपट्ट कार्य। छात्रा अध्यापिका कथन में वो सारी क्रियाकलाप आएँगे जो कि छात्रा अध्यापिका करेगी शिक्षण अधिगम के दौरान। और छात्रा कथन में वो कथन आएँगे जो छात्र छात्राएँ या करेंगे क्लास में शिक्षण अधिगम के दौरान। और श्यामपट्ट कार्य पे वो सारे क्रियाकलाप आएँगे जो कि छात्रा अध्यापिका यहाँ पे श्यामपट्ट कार्य में कार्य को करेगी शिक्षण अधिगम के दौरान, वो सारे यहाँ पे लिखेंगे। ये श्यामपट्ट कार्य अगर कहीं कहीं बच्चे यहाँ पे नहीं लिखते हैं, कम जगह रहती है, तो यहाँ पे भी बीच में भी उसको जो भी श्यामपट्ट कार्य होता है उसको लिख कर चिपका देते हैं बीच में, तो वो भी आप कर सकते हैं। सर्वप्रथम यहाँ पे देखिए स्पष्टीकरण इस तरह से लिखा नहीं गया है, यहाँ पे कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ जो प्रश्न है यहाँ प्रकरण से निकला है वायुमंडल, उसी को समझाया गया है। आप चाहें तो पहले दो प्रश्न भी पूछ के एक आध दो प्रश्न पूछ कर भी स्पष्टीकरण लिख कर स्पष्टीकरण भी शुरू कर सकते हैं, इस तरह से भी होता है ये। तो स्पष्टीकरण लिखने के लिए यहाँ पे एक आध दो क्वेश्चन आप पूछ लेंगे, फिर उसके बाद स्पष्टीकरण फिर लास्ट वाले का करते हुए जो बच्चे नहीं बता पाएँगे उसको करते हुए अपना हम शिक्षण अधिगम शुरू करेंगे। फिर उसके बाद छात्रा कथन में हम लिखेंगे छात्राएँ ध्यानपूर्वक सुनेंगी एवं समझेंगी। इसके बाद हमारा प्रश्न आएगा, बोध प्रश्न। बोध प्रश्न भी लिखते हैं और कहीं कहीं प्रश्न भी लिखते हैं, जैसे यहाँ पे प्रश्न लिखा गया है। तो हम जो दो प्रश्न हमारा है, दो या तीन प्रश्न, वो हमारा बोध प्रश्न होगा, जो कि हमारा स्पष्टीकरण जो पहले का है, जो पढ़ाया गया उससे संबंधित होगा। और लास्ट वाला, यहाँ चार क्वेश्चन रखे हैं, तीन क्वेश्चन भी ठीक रहते हैं। तो अगर तीन क्वेश्चन दे रहे हैं तो तीसरे पर समस्यात्मक होगा, अगर चार दे रहे हैं तो चौथे पर समस्यात्मक, यानी आखिरी क्वेश्चन जो है वो हमारा विकासात्मक प्रश्न होगा, जो कि बच्चे नहीं बता पाएँगे और उसका फिर स्पष्टीकरण नेक्स्ट वाले उसमें किया जाएगा। स्पष्टीकरण में स्पष्टीकरण यहाँ लिखकर किया गया है। इसी तरह से आप अगर इधर करना चाहते हैं तो इसमें भी एक दो प्रश्न आपको रखने होंगे और फिर स्पष्टीकरण उसका करना होगा। ये हमारा इन्होंने जो सहायक सामग्री का प्रयोग किया है उसे यहाँ पे बीच में चिपकाया गया है। तो आप भी जो भी सहायक सामग्री आप यूज़ करेंगे, प्रयोग करेंगे, उसको सुंदर सुंदर बनाकर उसको जैसे आप चार्ट पे बनाएँगे वैसे ही एक छोटा उसका मॉडल प्रतिरूप बनाकर यहाँ lesson Plan में भी चिपकाएँगे। फिर ये यहाँ पे ये प्रश्न स्पष्टीकरण है। ये स्पष्टीकरण हो जाने के बाद ये, ये लास्ट इन्होंने दो ही स्पष्टीकरण रखा है, आप तीन या चार भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि पैंतीस से चालीस मिनट जो भी आपका पीरियड है उसमें वो कंप्लीट हो जाए। तो इन्होंने दो ही स्पष्टीकरण रखा है। अगर जो भी आखिरी स्पष्टीकरण होगा उसमें हम प्रश्न, बोध प्रश्न रख भी सकते हैं, लेकिन नहीं रखिए तो ज़्यादा उपयुक्त होगा, क्योंकि मूल्यांकन प्रश्न उसके तुरंत बाद शुरू हो रहा है तो बहुत ज़्यादा प्रश्न हो जाएँगे। तो अगर आप चाहें तो दो क्वेश्चन, लेकिन समस्यात्मक प्रश्न जो है वो या विकासात्मक प्रश्न उसको नहीं रखना होगा। मूल्यांकन प्रश्न लिख अब हम पाँच छः करेंगे। मूल्यांकन प्रश्न जो होगा वो हमारे जितने भी हमने स्पष्टीकरण किए हैं, दो या तीन या चार जो भी किए हैं, उनसे सभी से सभी स्पष्टीकरणों से संबंधित हमारे मूल्यांकन प्रश्न होंगे। और फिर इसके बाद हमारा गृह कार्य आए, गृह कार्य आएगा और इसमें इसके बाद हमारा सुझाव व निर्देश आएगा और फिर लास्ट में पाँच छः सात लाइन के बाद पर्यवेक्षक का हस्ताक्षर आएँगे। ये हमारा सामाजिक विज्ञान का जो फॉर्मेट है, अगर आपको इंग्लिश में चाहिए तो उसको भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखा है, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं, उसका फॉर्मेट समझ सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि आपके पास ये वीडियो तुरंत पहुँचे। धन्यवाद।